36 गड़ में प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के आवान पर सभी जिलो और ब्लोकों में कॉंग्रेस ने प्रेस वारता की है इस दोरान कॉंग्रेस ने केंदर सरकार पर जम कर निशाना साधा है बतादे कि इस वारता में कॉंग्रेस द्वारा देश में लागू किये गए तीन कृशी कानूनों को किसानों के अहित में बताया वहीं वारता के दोरान इन काले कानूनों को जल्द वापिस लेने की बात भी कही गई जानकारी के अनुसार ब्लोक कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष सुनीता विश्णू चंद्रा ने कहा कि केंदर सरकार किसानों को ब्रहमित करने का काम कर रही है और गलत तरीके से कृषी कानून तयार कर उन्हें जबरदस्ती किसानों पर थोपने का प्रयास कर रही है उन्होंने कहा कि इन कानूनों के विरोध में एक महा से भी जादा समय से हमारे किसान भाई भूके प्यासे रहकर आंदोलन पर बैठे हुए हैं फिर भी केंदर सरकार उनकी नहीं सुन रही वही जिला पंचायत सभापती बैजनती नंदू लहरे ने कहा कि 36 गड़ सरकार समर्थन मुल्य में धान खरीदी कर रही है जो केंदर सरकार को रास नहीं आ रही वही धान खरीदी में व्यवदान करने के लिए तरह तरह के उपाय कर रही है लेकिन 36 गड़ सरकार किसानों को किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होने देगी वही उपस्तित किसानों ने भी केंदर सरकार द्वारा लागु कानून को गलत बताते वे संशोधन की मांग की है ऐसे ही लेटल स्टोबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वार KBD Banquets Enterprise